Hello dear student, welcome to AEC Plus digital platform of advance engineering classes. I hope आप अच्छे होंगे, मस्त होंगे, आप अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू कर रहे होंगे। आपकी प्रिपरेशन को और बूस्ट करने के लिए AEC Plus लाया है आगाज सीरीज। इसमें हम लोग देखने वाले हैं टीसीएस ऑल ओवर इंडिया जितने भी एग्जाम कंडक्ट करवा चुकी है, हम लोगों ने सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस कर दिया है और आपका काम आसान कर दिया है। यानी जो टीसीएस फोबिया है, टीसीएस का डर जो आपके मन में बैठा है, उसको हम लोग दूर करने के लिए प्रयत्न कर लिया है। बस आपकी बारी है, आप कंटिन्यूटी बना के साथ में प्रैक्टिस करिए। इस सीरीज से यह फायदा होगा, अगर आप 2024 में कोई भी एग्जाम अगर आप टारगेट कर रहे हैं, चाहे वो SSC je हो, RRB je हो या कोई स्टेट AE JE हो, आपको इसमें बहुत हेल्प होने वाला है। ओके, आपका काम है साथ में जुड़े रहना, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको आपको क्या करना है, नोट डाउन करना है और उसको बार-बार रिवाइज करना है। ओके, चलिए लास्ट क्लास में आपका सात क्लास आपका कंप्लीट हो चुका है। रिवेटेड एंड बोल्टेड कनेक्शन का हम लोग क्या देख रहे थे, क्वेश्चन देख रहे थे। आज हम लोग कौन सा एट्थ क्लास देखने वाले हैं, ये भी आपका किसका होगा, रिवेटेड एंड बोल्टेड कनेक्शन का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, क्वेश्चन का अरेंजमेंट आप अपने अकॉर्डिंग कर लीजिएगा, आपको क्या है क्वेश्चन से मतलब है। ओके, चलिए, In design of riveted connection, if P and D are pitch, P क्या है सर, पिच है, और D आपका ग्रॉस डायमीटर ऑफ रिवेट है। The efficiency of riveted joint is expressed है। किसके बारे में आपका एफिशिएंसी पूछ रहा है, किसके लिए, रिवेटेड जॉइंट का। ओके, ध्यान से समझिएगा इसको, बहुत ज्यादा इससे क्वेश्चन आता है। यह आपका क्या है, मान लिया भाई एक यहाँ पे रिवेट लगा हुआ है। एन क्या है, N is equal to number of rivet at critical section. Critical section sir क्या होता है, वो सेक्शन होता है जहां पे आपका फेल होने के चांसेस सबसे ज्यादा रहता है। तो जितना नंबर ऑफ रिवेट रहेगा उसको हम लोग एन, यहाँ पे हम लोग एक बोल्ट एक लिए रिवेट या फिर बोल्ट कुछ भी हो सकता है, तो हम लोग एन इक्वल टू वन ले लेंगे। यहाँ पे आपका एन आपको देखना है क्वेश्चन में कितना दिया है, अगर या फिगर में दिया है तो फिगर से काउंट कर लीजिए, या फिर आपको क्वेश्चन में देगा तो उस हिसाब से एन की वैल्यू आप पुट कर सकते हैं। ओके, जो आपका एफिशिएंसी, एफिशिएंसी ऑफ रिवेट जिसको ईटा से हम लिख रहे हैं, ये होता है सर आपका क्या होता है, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट अपॉन <coughs> अपॉन स्ट्रेंथ ऑफ क्या, सॉलिड प्लेट। ये आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। अब समझिए इसको, ये जो होता है स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट, आपका काम है कि स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट निकालना। सबसे पहले जॉइंट कैसे निकालिएगा, आपका शेयरिंग का निकालिएगा, बेयरिंग का निकालिएगा, टेयरिंग का निकालिएगा, तीनों में से जो मिनिमम आएगा आप उसका क्या होगा, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट हो जाएगा। Okay, strength of solid plate क्या है, स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट क्या है, इसमें हम लोगों ने कोई भी तरह का क्या होल नहीं किया है, यानी कि एरिया का रिडक्शन नहीं हुआ। जो आपका प्लेट था ओरिजिनल प्लेट, उसका एरिया आपको यहाँ पे लिखना है। ओके, चलिए तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं strength of joint P minus N D. N यहाँ पे कितना, हम लोग एक रिवेट की बात करें तो P minus D into T, ये आपका क्या आ गया, एरिया आ गया। एरिया इंटू स्ट्रेस करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, स्ट्रेंथ आ जाएगा, इंटू परमिसिबल स्ट्रेंथ। ओके, अब नीचे क्या है sir, strength of solid plate P into T into permissible strength. अब ध्यान दीजिए, परमिसिबल स्ट्रेंथ ये ये कट जाएगा, टी टी आपका कट जाएगा, तो आपका क्या बचेगा, मैं यहां पे लिख रहा हूं आपको, यहां पे लिख रहा हूं ईटा इजकल टू बचेगा P माइनस डी अपॉन क्या P, क्या बचेगा आपका P minus D upon P, आपका क्या हो गया, आंसर हो गया P minus D upon P, यानी ए आपका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। ओके, इस फॉर्मूला को आपको ध्यान रखना है, कैसे कैसे निकालते हैं, तो आपका फॉर्मूला से आंसर आ गया P minus D upon P। P क्या है पे पिच है, D क्या है, ग्रॉस डायमीटर ऑफ रिवेट है। ओके, चलिए A is the correct answer of this question. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर 12 देखिए। As per IS 800 2007, all the bolts used in frames designed to resist earthquake load shall be fully tensioned HSFG bolt and fitted bolt. What is the full form of HSFG? HSFG का आपका क्या पूछ रहा है, फुल फॉर्म पूछ रहा है। क्या फुल फॉर्म होता है sir? High strength friction grip bolt. ये आपका फॉर्मूला ध्यान रखना है, फॉर्मूला नहीं सॉरी फुल फॉर्म याद रखना, high strength friction grip bolt आपका क्या हो गया, HSFG का फुल फॉर्म हो गया। ओके, ये, ये क्या काम करता है सर, इसका क्या क्यों यूज है, क्योंकि आपका जो, जो भी आपका क्या है कि यहाँ पे आपका जो, जो जो बोल्ट होता है ना वो क्या करता है कि ऑर्डिनरी बोल्ट से इसका स्ट्रेंथ क्या देता है, ज्यादा देता है, पहली बात। दूसरी बात क्या है, इसमें स्ट्रेस का कंसंट्रेशन नहीं होता है, जिससे कारण इसका फटीग स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा मिलता है। ओके, अब क्या है कि ये क्या है, रिजिडिटी ऑफ स्ट्रक्चर को प्रोवाइड करता है, जिससे कारण इसमें नो स्लिप कंडीशन जनरेट होता है। क्या, नो स्लिप कंडीशन जनरेट होता है, इसलिए हमको high strength friction grip bolt use करते हैं, जो आपको अर्थक्वेक रेजिस्टेंस में भी काम आता है। तो सिंपली आपसे पूछा था एच एस एफ जी का फुल फॉर्म बता दीजिए, high strength friction grip bolt. B आपका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। ओके, चलिए B is the correct answer. Question number 13 देखिए, the distance measured along one rivet line from the center of rivet to the center of adjoining rivet is called. ये बताइए, वो डिस्टेंस बताइए कहाँ one rivet line from center and rivet of center of other adjoining rivet का डिस्टेंस को क्या बोलते हैं। ओके, देखिए इसको समझिए, समझने की कोशिश करिए इसको फिगर के माध्यम से। चलिए देखिए, ये क्या है आपका, आपका डिफरेंट डिफरेंट आपका क्या है, रिवेट लगा हुआ है। आप ध्यान दीजिए, ये आपका क्या लग रहा है सर, ये आपका क्या लग रहा है, लोड लग रहा है। क्या लोड लग रहा है? आपको मैंने बताया था कि जिस डायरेक्शन में लोड लगता है उस डायरेक्शन के डिस्टेंस को centre to centre distance of rivet या बोल्ट हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पिच डिस्टेंस बोलते हैं। ओके, इस बोल्ट का सेंटर और इस बोल्ट को सेंटर को हम लोग क्या बोलते हैं सर, पिच डिस्टेंस। क्या बोलते हैं, पिच डिस्टेंस बोलते हैं। और देखिए ये जो दो रिवेट है स्टैगर्ड फॉर्म में है, क्या स्टैगर्ड फॉर्म में है, इस दोनों बीच के डिस्टेंस को बोलते हैं हम लोग स्टैगर्ड पिच। क्या बोलते हैं, स्टैगर्ड पिच बोलते हैं। तो आपसे पूछा, इसी के बारे में पूछा है कि along one rivet line from the centre line and to the centre of adjoining rivet, जो आपका एडजॉइनिंग रिवेट है इसके बीच को डिस्टेंस को क्या बोलते हैं, स्टैगर्ड पिच बोलते हैं। ओके, और आपको मैंने गेज डिस्टेंस भी बताया है कि लोड जिधर लग रहा है उसके परपेंडिकुलर डिस्टेंस में जो आपका दो जो आपका बोल्ट है रिवेट के डिस्टेंस को हम लोग बोलते हैं क्या, गेज डिस्टेंस। आपसे यहाँ पे पूछा स्टैगर्ड पिच के बारे में, यानी ए आपका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। ओके, आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 देखिए, the efficiency of joint when strength of bolt and plate per pitch length is 45 kilonewton and 120 kilonewton. आपको एफिशिएंसी ऑफ जॉइंट बताना है। आपको मैंने फॉर्मूला में बताया था, इसलिए बताया था कि फॉर्मूला आपको ध्यान रहेगा तो आपका क्या है, चाहे तो आपको थ्योरी के फॉर्म में दे दे या फिर आपको न्यूमेरिकल के फॉर्म में दे दे। आपको क्या बताया था सर, एफिशिएंसी ऑफ जॉइंट, जो आप एफिशिएंसी ऑफ जॉइंट होता है ये मैंने आपको बताया क्या, strength of joint upon strength of solid plate, मतलब कि इसमें आपका किसी भी तरह का डिडक्शन नहीं हुआ। ये मैंने आपको बताया। ये आपको एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या, ये आपको रखना है ध्यान। अब देखिए, अब एफिशिएंसी जो आपका निकल के आएगा, आपका एफिशिएंसी ईटा जो आएगा ये क्या आएगा, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट देखिए कितना दिया, स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट दिया आपका सर 45 किलो न्यूटन, और आपका स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट कितना दिया हो 120 किलो न्यूटन। आपका परसेंटेज में दिया तो 100 से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए। ये आपका सोल्व करने के बाद आएगा 45 इंटू हंड्रेड अपॉन 120 और आया सर 37.5%, यानी कि एफिशिएंसी जॉइंट का कितना निकल के आएगा 37.5 आपका एफिशिएंसी आएगा। 37.5 यानी ये आपका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है और आपको डायरेक्ट आपको फॉर्मूला पुट करके आपको आंसर आना है, ठीक है। चलिए A is the correct answer. Question number 15 देखिए, the shear strength of 12 M M dia bolt, dia कितना दिया हुआ आपका 12 एम एम दिया हुआ है, ग्रेड कितना दिया हुआ आपका, क्वेश्चन साथ में लिखना है और जो भी गिवन डेटा है उसको आप लिखते जाइए। 4.6 दिया हुआ है, 4.6 मैंने बताया था कि जब इसका अल्टीमेट, अल्टीमेट स्ट्रेंथ निकालिएगा, अल्टीमेट स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट निकालिएगा, एफ यू क्या बी जब निकालिएगा तो कितना आएगा, 4 इंटू हंड्रेड करना है, कितना 4 इंटू यानी कि आपका 400 मेगा पास्कल आपका अल्टीमेट स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट आ गया। यहां तक हमने क्वेश्चन पढ़ लिया। कौन सा जॉइंट है आपका, लैप जॉइंट है। कौन सा लैप जॉइंट है, चलिए लैप जॉइंट ही बना देते हैं। ये आपका क्या बन गया, लैप जॉइंट बन गया। क्या लैप जॉइंट बन गया। इसमें इधर लोड लग रहा है पी और इधर आपका लोड लग रहा है पी। इसको हम लोग बोल्ट से कनेक्टेड कर दिए, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, ये आपका क्या लैप जॉइंट है। लैप जॉइंट को आपको क्या एक बोल्ट से कनेक्टेड कर दिए। अब पूछ रहा है, अब बताइए कि शियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ बताइए किसका, बोल्ट का बताइए। आप समझिए, जो आपका nominal shear capacity of bolt जो होता है आपका क्या, वी एन एस बी, किससे डिनोट कर रहे हैं, वी एन एस बी, यानी कि आपका nominal shear capacity of bolt हो गया। इसको आप लिख सकते हैं F U B upon root three into N N into A N B, मैं सारा बताऊंगा, ध्यान से देखिए, इंटू ए एस बी। अब समझिएगा ये क्या है आपका nominal shear capacity of bolt निकल के आएगा। वहीं पे अगर आपके पूछ देगा कि क्या ये नॉमिनल निकल के आया, design shear capacity of bolt V V V D S B हम लिख रहे हैं, क्या V D S B design shear capacity निकाल रहे हैं। जो आपको निकालें वी एन एस बी निकालें, उसमें आपको गामा एम बी माने पार्शियल सेफ्टी फैक्टर से आपको डिवाइड कर देना है। यहाँ पे हम लोग पार्शियल सेफ्टी फैक्टर लेते हैं 1.25, मतलब कि वी एन एस बी निकाल दिए, उसमें 1.25 का डिवाइड कर दीजिए, आपका क्या आ जाएगा, nominal shear capacity of bolt आ जाएगा, मतलब डिजाइन कैपेसिटी सॉरी। तो आप ध्यान दीजिए एन एन क्या है, एन एन क्या है, आप जो बोल्ट बनाते हैं इसमें आपका shearing plane in thread region, जो थ्रेडेड रीजन रहता है उसको शेयरिंग प्लेन। ए एन बी क्या है, उसका आपका net area of threaded region. N S क्या है आपका, एन एस क्या है, shear plane in shank area, किसमें, shear plane in shank area. और ए एस बी क्या है आपका, एरिया ऑफ सैंक, सैंक है, क्या है, एरिया ऑफ सैंक। ध्यान दीजिए अब आपको हम लोग कंसिडर क्वेश्चन में कुछ भी नहीं बोला है तो हम लोग क्रिटिकल कौन सा कंडीशन हो सकता है, क्रिटिकल सर आपका क्या हो सकता है, आपका थ्रेडेड रीजन हो सकता है। तो यहाँ पे ये वैल्यू हम लोग क्या ले सकते हैं सर, इसको हम लोग जीरो ले लेंगे। ओके, अब आपका एन एन जो है आपको किसी भी तरह की बात नहीं किया है, तो हम लोग एक शेयरिंग प्लेन तो होगा ही, कैसा भी एक बोल्ट लगाइएगा तो एक शेयर प्लेन तो होगा ही हो। तो एन एन, एन एन की वैल्यू क्या हो गया, वन आ गया। अब आपको टास्क है ए एन बी निकालने का, क्या ए एन बी निकालने का। अब यहाँ देखिए जो आपका निकलेगा ए एन बी, ये निकलेगा आपका zero point seven eight into A S B. जो आपका सैंक का एरिया है उसको हम लोग कितना 0.78 से मल्टीप्लाई कर दें, क्यों किए, क्योंकि एरिया क्या है कि आपका किसका, आपका थ्रेडेड रीजन का कम हो गया है। तो 0.7 इंटू पाई बाई फोर, और आपका डी कितना दिया हुआ, आपका डी दिया हुआ है सर 12 एम एम, कितना 12 एम एम। इसको सोल्व करिए, Twelve square into pi into zero point seven eight, ये आया सर कितना, eighty eight point two one five M M square, ये आपका आ गया। यानी कि अब इस रिलेशन में देखिए आपका क्या आ गया, आपका ये भी आ गया, ये भी आ गया। अब एफ यू भी हम लोग क्या निकाल चुके हैं, चार सौ निकाल चुके हैं, रूट थ्री पता है, सारा वैल्यू पता है। अब आपको निकालना सीधा डिजाइन निकालना, क्या design, design shear strength of bolt किससे किए थे, वी डी एस बी। तो V D S B equal to क्या, एफ यू पी, जो एफ यू बी आपका कितना निकाले थे हम लोग, चार सौ निकाले थे, अल्टीमेट स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट चार सौ निकाले थे, root three into partial factor safety कितना लेते हैं one point two five, N N one हो जाएगा इंटू, अब अब क्या था A N B, A N B कितना निकाले हम लोग eighty eight point two one five. इसको सोल्व करिए तो design shear strength of bolt, किसका, बोल्ट का निकाल रहे हैं, तो कितना सोल्व करिए इसको, इतना आ गया आप इंटू चार सौ भागा root three into one point two five, इतना आया और न्यूटन में आया हजार आ रहा है सर आपका sixteen point two nine kilo newton आ रहा है। इसको आप जब सोल्व करिएगा तो न्यूटन में आएगा, उसको हम लोग किसमें, किलो न्यूटन में चेंज कर दे, तो सिक्सटीन पॉइंट टू नाइन आपका क्या आ गया, आपका आ गया design shear strength of bolt आ गया। यही आपसे पूछा है, आंसर आपका यहाँ आ गया। आंसर से मतलब नहीं है कैसे कैसे हम लोग निकालें, आपको ये समझने की जरूरत है कि देखिए ये आपकी वैल्यू नहीं दिया था तो आपको कंसेप्ट पता होना चाहिए, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर अल्टीमेट स्ट्रेंथ कर दिए, और इसमें यील्ड स्ट्रेंथ कैसे निकालते हैं सर, जितना इसको आया ना आपको पॉइंट सिक्स से मल्टीप्लाई करके यील्ड स्ट्रेंथ भी निकाल दीजिएगा। ओके, ये आपका फॉर्मूला है। आपको क्या है कि ये देखना कि शेयरिंग प्लेन कितना है, आपको क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा किस टाइप का ज्वाइंट है, उस पर शेयरिंग प्लेन आपका डिपेंड करता है। ये सब निकालने के बाद आपका आंसर आ गया sixteen point two nine, D is the correct answer. Okay, चलिए D is the correct answer. Question number sixteen देखिए ये क्या बोल रहा है, टू फोर्सेस एफ वन, आपका एफ वन दिया है sir thirty kilo newton and F two कितना दिया हुआ आपका, एफ टू दिया हुआ आपका fourteen kilo newton, forty kilo newton, act in a bolt and angle between the forces theta आपका दे दिया हो कितना forty five डिग्री। पूछ रहा है आपसे find the resultant force of the bolt. F one दे दिया, एफ टू दे दिया, थीटा दे दिया, आपसे पूछा कि रिजल्टेंट बता दीजिए आप किसका, फोर्स का। तो ये होता है आपका एफ वन का whole square plus F two का whole square plus two F one F two क्या कॉस थीटा। ये आपका रिजल्टेंट का फॉर्मूला होता है। ये आपको क्या करना है सर, ध्यान में रखना आज के बाद। ये आपका किसका रिजल्टेंट का फॉर्मूला होता है, किसका रिजल्टेंट का। चलिए ये आपका सब कुछ दिया हुआ है, एफ वन दिया हुआ है, एफ टू दिया हुआ, थीटा दिया हुआ, आपका सिंपल रिजल्टेंट आप यहां से निकाल दीजिए। चलिए कितना, थर्टी का स्क्वायर प्लस फोर्टी का square plus two into thirty into forty into कितना कॉस फोर्टी फाइव डिग्री। जब इसको आप सोल्व करिएगा, जब इसको आप सोल्व करिएगा तो लगभग लगभग कितना आएगा, सोल्व कर लीजिए, cos forty five into thirty into forty into two plus forty का स्क्वायर प्लस थर्टी का स्क्वायर अंडर रूट, ये आ रहा है sir forty four point sorry sixty sixty four point seven eight आपका किलो न्यूटन आ रहा है। क्या sixty four point seven eight answer. कुछ नहीं है, फॉर्मूला पुटिंग आप इसको निकाल लीजिएगा। आपका क्या आ गया, सी आपका इसका करेक्ट आंसर होगा। आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। बस इस फॉर्मूला को रिजल्टेंट फोर्स का फॉर्मूला होता है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए C is the correct answer of this question. Okay, question number seventeen देखिए, net shear area of 20 mm bolt at thread in mm square is approximately equal to. आपसे क्या पूछ रहा है सर, नेट शेयर एरिया। ये क्या होता है, ये होता है नेट शेयर एरिया ऑफ, क्या पूछ रहा है, बोल्ट पूछ रहा है। इसको हम लोग बताए थे अभी zero point seven eight of A N S B, यानी कि जो आपका सैंक का एरिया है उसमें हम लोग zero point seven eight multiply कर देंगे तो आपका क्या होगा, नेट एरिया निकल जाएगा आपका थ्रेडेड जोन का। ओके चलिए तो zero point seven eight into pi by four into twenty का स्क्वायर जब करेंगे तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा एम एम स्क्वायर में, जो कि आएगा ट्वेंटी का square into pi into zero point seven eight upon four. ये सर आ रहा है कितना, दो सौ पैंतालीस, दो सौ पैंतालीस आ रहा है एम एम स्क्वायर में। ये आपका एरिया आ गया, यानी कि 245 देखिए किसमें आ रहा है, C is the correct answer of this question. ये कंसेप्ट आपको मैंने क्या न्यूमेरिकल में बताया, यहीं पे आपका क्या है इस फॉर्म में पूछ दिया, यानी कि क्वेश्चन कोई जरूरी नहीं कि आपको पूरा पूछे, आप कुछ उसका पार्ट्स भी पूछ सकता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पार्ट्स आपसे पूछ दिया, आपसे नेट शेयर एरिया का <coughs> net area of thread bolt का पूछ दिया, तो आपको इसको भी ध्यान रखना है, यानी सी आपका करेक्ट आंसर होगा। ओके चलिए क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। इफ द पिच इज कितना दिया सर, पी दिया हुआ है, गिवन डेटा लिखते जाइए, सिक्स सेंटीमीटर, रिवेट वैल्यू कितना दिया हुआ है, आरबी कितना दिया हुआ है आपका चार टन, The number of rivet required in a riveted connection carrying an eccentric load of, यानी कि लोड कितना दिया हुआ आपका 15 टन, ओके, एंड इसेंट्रिसिटी कितना दिया हुआ, ई कितना दिया हुआ आपका 30 centimetre of the centre line. आपसे पूछ रहा है नंबर ऑफ रिवेट कितना लगेगा, आपको सिंपल बता, बता पूछा है कौन सा कनेक्शन, इसेंट्रिक कनेक्शन है। आप इसको थोड़ा सा समझिए, ये क्या है, पिच है। जो आपका नंबर ऑफ रिवेट निकालते हैं ये आपका होता है six M M P R V. ये आपको formula number of rivet eccentricity connection में दिया हुआ है। तो नंबर ऑफ कितना रिवेट आएगा आपको ध्यान रखना है। एम क्या है सर, एम क्या है, मोमेंट है। क्या है, मोमेंट है। इसको क्या लिख सकते हैं, load into area, load into area, sorry load into eccentricity, load into eccentricity. जगह कमी है इसेंट्रिसिटी के, मैं ई डबल सी लिख रहा हूं, आप समझ जाइएगा। ओके, आप देखिए एम क्या है, नंबर ऑफ रिवेट लाइन, यानी कि नंबर ऑफ रिवेट लाइन कितना है यहाँ पे, यहाँ पे देखिए 2 है। जब भी आपका इसेंट्रिक कनेक्शन होगा तो number of rivet line minimum कितना, 2 होगा। हम लोग 2 यहाँ पे लिख दिए। अब यहाँ पे क्या है, पी आपका तो पता है, पिच है, पिच डिस्टेंस है। आर भी क्या है सर, are भी आपका रिवेट वैल्यू है। और एन क्या है, एन है आपका number of rivets in rivet line, यानी कि आपका जो रिवेट लाइन है ना उसमें आपका कितना नंबर ऑफ आपका रिवेट लगा हुआ ये है। ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना। अब क्वेश्चन देखिए कितना इजी हो गया। क्वेश्चन आपका अब सिंपल फॉर्मूला पुटिंग हो गया। क्या, N equal to under root six into M P कितना है, लोड 15 इंटू इसेंट्रिसिटी करेंगे तो मोमेंट में कन्वर्ट हो जाएगा आपका कितना, 30 अपॉन 2 इंटू पी कितना दिया सर आपका, 6 दिया हुआ है, और आपका आर भी कितना दिया हुआ है, 4 टन दिया हुआ है। जब इसको आप सोल्व करेंगे तो आएगा आपका कितना, सोल्व कर लीजिए, six into fifteen into thirty upon two into twenty four, यार सेवन पॉइंट फाइव, यानी कि आप कितना 8 बोल्ट आप 8 मतलब रिवेट प्रोवाइड करेंगे, कितना 8 रिवेट आप प्रोवाइड करेंगे, कितना 8 रिवेट।
आठ रिवेट आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। ये सिंपल आपको फॉर्मूला याद रखना, six M M P M P R V के अंडर रूट करने के बाद आपका नंबर ऑफ रिवेट आ जाएगा, कितने लाइन में है। आप सिंपल यहाँ से सोल्व कर लीजिए, एट यानी बी आपका क्या होगा correct answer. Okay, I hope आपको क्लियर हो रहा होगा। चलिए B is the correct answer. Question number nineteen देखिए क्या बोल रहा है, a ten M M thick plate is joined with twelve M M thick plate. क्या बोल रहा है, a ten M M plate is, अब ध्यान से समझिएगा, इसमें आपका ये क्या लग रहा है सर, लोड लग रहा है, ये आपका कोई भी लोड लग रहा है। देखिए सबसे पहले समझिए कि 10 M M thick plate is joined with 12 M M thick plate using lap joint. तो हमने क्या बनाया, लैप जॉइंट बनाया। ये आपका जो थिकनेस है टी वन, ये आपका 10 एम एम है, और ये जो टी टू है ये आपका कितना है, 12 एम एम। कितना, 12 एम एम। ये आपको ध्यान रखना है। हाँ, और आपका डायमीटर कितना दिया हुआ है सर, नॉमिनल डायमीटर दिया हुआ आपका रिवेट का 18 एम एम। सब गिवन डेटा लिखे हैं, अभी हम लोग यहाँ तक क्वेश्चन पढ़े हैं, इतना डायग्राम हम लोग बना लिए। डायग्राम बनाने से आपको ये फायदा होगा कि आपको पूरा विजुअलाइज होगा, आपको गलती होने के चांसेस कम हो जाएगा। ओके, चलिए एस्टिमेट द रिवेट वैल्यू। क्या पूछा है सर, रिवेट वैल्यू निकालिए। When permissible stresses for rivet in shear, यानी सिग्मा एस कितना दे दिया आपको, शियर में कितना दे दिया, 80 मेगापास्कल, और आपका permissible stress in shear and bearing में कितना दिया हुआ है, बियरिंग में कितना दे दिया आपका 250 मेगापास्कल। सब कुछ दे दिया। आपसे पूछा रिवेट वैल्यू क्या होता है, रिवेट वैल्यू क्या होता है आपको मैंने बताया था, इसको कनेक्ट कर दीजिए, एक रिवेट से इसको कनेक्ट कर दीजिए। ओके, आपसे सिंपल क्या पूछा है, तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे, क्या निकालेंगे, strength of rivet in shearing. आप समझिए डी आपका दिया हुआ रिवेट में, आपको मैंने बताया था कि जब आप यहाँ पे जो डी पुट करेंगे फॉर्मूला में, आपको क्या लिखना है, डाया ऑफ होल लिखना है। डाया ऑफ होल 25 से कम है तो कितना 1.5 ऐड करेंगे, और 25 से ज्यादा आपका डायमीटर नॉमिनल डायमीटर तो हम लोग 2 ऐड करेंगे। आपका 18 दिया हुआ यानी कि आपका क्या 1.5 ऐड होगा, प्लस 1.5 यानी कि आपका 19.5 एम एम आपका क्या आ गया, ये आ गया आपका डाया ऑफ डी डैश आ गया, यानी डाया ऑफ होल आ गया आपका। यहां से हम लोग निकाल दिए क्या, एट नाइनटीन पॉइंट फाइव एम आपका आ गया, सब कुछ आ गया। आपका रिवेट वैल्यू पूछा है, रिवेट वैल्यू यहां से कैसे निकालेंगे, Strength of rivet in shearing, shearing में निकालने के लिए स्ट्रेंथ कैसे लिखेंगे, फॉर्मूला क्या होता है इसका, आपका फॉर्मूला मैंने बता चुका हूं क्या, N into pi by four D dash whole square into sigma S. Stress into area करिएगा तो स्ट्रेंथ निकल जाएगा किसमें, शेयरिंग में। एन क्या है सर, एन की वैल्यू आपका क्या है वन यहाँ पे लेंगे क्योंकि कुछ भी नहीं दिया तो वन लेंगे, one into pi by four into D dash मतलब नाइनटीन पॉइंट फाइव का whole square into sigma S कितना आपका एट्टी दिया हुआ है। इसको जब आप सोल्व करिएगा eighteen into pi into nineteen point five का स्क्वायर अपॉन फोर, ये सर आ रहा है कितना, अपॉन थाउजेंड करेंगे तो अपना का twenty three point eight nine आपका आ गया किलो न्यूटन में आ गया। क्या निकल के आएगा आपका शेयर स्ट्रेंथ निकल गया, शेयरिंग में निकल गया। ओके चलिए दूसरा हम लोग निकालेंगे स्ट्रेंथ ऑफ रिवेट इन किसमें, बेयरिंग में निकालेंगे। ओके इसका फॉर्मूला होता है सर, इसका फॉर्मूला होता है क्या, D dash into T into sigma B R, कुछ नहीं एरिया इंटू हम लोग क्या स्ट्रेस कर दिए तो आपका बेयरिंग में स्ट्रेस निकल गया। 19.5 इंटू टी, आप ध्यान से समझिएगा, टी जो हम लोग यहाँ पे लेंगे ना, ये क्या लेंगे, मिनिमम वाला लेंगे, मिनिमम, मिनिमम टी लेना है, क्या मिनिमम टी। आपका क्या दिया हुआ क्वेश्चन में, देखिए यहाँ पे आपका दिया बारह दिया हुआ, यहाँ दस दिया है, तो जो दोनों में से मिनिमम होगा उसका हम लोग यहाँ पे थिकनेस ले लेंगे। ओके यानी कि आपका कितना ले लेंगे सर, टेन इंटू बेयरिंग कितना दिया होता है दो सौ पचास, सोल्व कर लीजिए इसको, two fifty into ten into nineteen point five, ये आया सर आपका अपॉन forty eight point seven five kilo newton में आया। अब मैंने आपको बताया था rivet value is the minimum of किसका, बेयरिंग, दूसरा देखिए दोनों में से जो मिनिमम आएगा उसको हम लोग एडॉप्ट कर लेंगे और डिजाइन करेंगे। यानी कि आपका कितना, आपका बेयरिंग में कितना आया, आपका बेयरिंग में आया सर आपका 48.75 और आपका शेयरिंग में कितना आया था, आपका शेयरिंग में एक सेकेंड, शेयरिंग में आया था आपका 23.89।
23.89 किलो न्यूटन में। यानी कि हम लोग मिनिमम कौन सा ले लेंगे, ये ले लेंगे 23.89, यानी कि आपका क्या हो जाएगा, रिवेट वैल्यू आपका होगा 23.89, 28, 23.89, यानी कि आपका क्या हो जाएगा, A is the correct answer. A आपका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। ओके, चलिए A is the correct answer. अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन है, the diameter of rivet connecting plates of thickness 16 mm given by Unwin's formula. आप डायमीटर निकाल के बताइए, थिकनेस ऑफ प्लेट आपको दिया हुआ है तो अनविन्स फार्मूला से डायमीटर निकालिए। आपको मैंने बताया था क्या होता है सर, 6.04 अंडर रूट टी, किसमें, एम एम में। ये फॉर्मूला आपको मैंने एक बताया था, तो इससे निकाल दीजिए D equal to 6.04 under root 16। जब इसको सोल्व करिएगा 6.04 ये आ रहा है सर 24.16 आ रहा है, कितना 24.16 आ रहा है। तो अप्रोक्सीमेटली हम लोग डाया कितना ले लेंगे, 24 एम एम का हम लोग डाया ले लेंगे। ये आपका क्या हो गया, ये आपका आंसर हो गया। ये आपका क्या हो गया, ये आपका आंसर हो गया। कितना हम लोग 24.16 आया तो हम लोग 24 अप्रोक्सीमेटली लिख दिए, ठीक है। ये आपका आ गया कितना, ध्यान दीजिएगा जब आप बोल्ट निकालिएगा पॉइंट की वैल्यू कुछ पॉइंट के बाद कुछ आ रहा है तो हम लोग बढ़ा के लेंगे, लेकिन यहाँ पे डायमीटर की जब वैल्यू आएगी ना पॉइंट में तो आप कम करके भी ले सकते हैं। तो आपका 24 बी आपका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। ये आपका किसमें आया, ये आपका आया किसमें, एम एम में। अगर यहाँ पे डी आपका किसमें 1.91 अंडर रूट टी किसमें, अगर आपका सेंटीमीटर में दे तो आप ये फॉर्मूला आप इसको यूज करना है। एग्जाम में आपसे ये भी देता है और ये भी देता है, तो इसको देख के कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। आप टी किसमें सेंटीमीटर पुट करेंगे तो आपका ये आंसर आपको क्या हो जाएगा, आ जाएगा। ओके, चलिए आपका बी क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। आपका काम है रिवीजन करके आइए और जो भी है साथ में प्रैक्टिस करते रहिए, आपका बहुत अच्छा स्टील हो जाएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप फ्रेशर हैं, आप फर्स्ट टाइम प्रिपरेशन कर रहे हैं, टाइम वेस्ट किए हुए आप चाहते हैं एक साल में फुल फ्लेज तैयारी हो जाए, तो आपका काम है पहले Civil Engineering पढ़िए। Civil Engineering जब अच्छे से पढ़ लीजिएगा तो कोई भी एग्जाम आपका टारगेट हो जाएगा। ओके, तो आपको प्रिपरेशन को और स्मूथ बनाने के लिए AEC Plus लेकर आया डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज। अगर आप AEJE का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप उसके लिए विजय बैच है। अगर आप SSC je 2024 target कर रहे हैं तो उसके लिए बैच 1 है, इसमें CBT 1, CBT 2 आपको पूरा प्रिपरेशन कराया जाएगा, टेक्निकल नॉन टेक्निकल सारा। ओके, चलिए इसमें क्या लाइव प्लस रिकॉर्डेड है, अगर आप लाइव नहीं देख पाए तो आप रिकॉर्डेड देख सकते हैं। ओके, चलिए आपके लिए है एमपीपीएससी एई के लिए प्रहार बैच, इसमें आपको मध्य प्रदेश जीके भी पढ़ाया जाएगा टेक्निकल के साथ साथ। India's most awaited vacancy RRB JE के लिए है तेजस बैच, इसमें आपको कंप्लीट CBT 1 की प्रिपरेशन कराई जाएगी। अब क्या है कि बहुत सारे बच्चे का टेक्निकल स्ट्रांग होता है लेकिन नॉन टेक आपका वीक होता है। अब डे बाय डे देख रहे होंगे कि जो नॉन टेक का लेवल है बढ़ते जा रहा है, तो उसको अभी से आपको इंप्रूवमेंट करने की जरूरत है। तो उसके लिए क्या है, AEC Plus लेकर आया आपका नॉन टेक महापैक, आप इसको आराम से यहाँ से कवर कर सकते हैं, आप नॉन टेक को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। चलिए अब एक बैच है, टारगेटेड बैच है किसके लिए, SSC je 2024 के लिए। इसमें आपको क्या है, आपको डिजिटल फॉर्म में आपको पूरा आपको मिल जाएगा रिकॉर्डेड फॉर्म में, तो आप यहाँ से भी इसको देख सकते हैं। अब क्या है, बहुत सारे बच्चे को प्रॉब्लम रहता है कि सर मैंने पढ़ाई तो कर लिया, अब प्रैक्टिस कहाँ से करें, क्योंकि जब आप टीसीएस एग्जाम देने जाते हैं तो देखते हैं कि नया नया क्वेश्चन मिल रहा है, नए नए कोड पूछ रहा है, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। AEC Plus ने आपकी सॉल्यूशन एक जगह ले आया है, उसका नाम है प्रैक्टिस सेशन। अगर आप जेई का टारगेट कर रहे हैं तो अभ्यास जेई बैच है, इसमें हम लोग लगभग लगभग पाँच हजार क्वेश्चन करने वाले हैं। टीसीएस का जितना भी आज तक पूछा गया सवाल सारा करेंगे, साथ में आपका स्टेट का जितना जेई में सवाल आया वो भी करेंगे, साथ में आपका नॉन टेक, यानी कि आपका कंप्लीट प्रिपरेशन यहाँ से भी हो जाएगा। आप अगर क्या है एई के साथ जेई के साथ एई भी टारगेट करना चाहते हैं तो अभ्यास एई जेई बैच है, इसमें आपको लगभग हम लोग कितना आठ हजार से ज़्यादा क्वेश्चन कराने वाले हैं, यानी कि इसमें एडिशन क्या हो जाएगा, पीएसयू का क्वेश्चन हो जाएगा और हर स्टेट का जो जितना भी एग्जाम हुआ उसका भी क्वेश्चन मिल जाएगा। वो आप देख रहे होंगे हम लोग क्वेश्चन का सिर्फ आंसर नहीं बता रहे हैं, पूरा डिटेल सोल्यूशन बता रहे हैं, जिससे आपको भविष्य में आने वाले एग्जाम में बहुत हेल्प होने वाला है। ओके, चलिए अब क्या है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो सब्जेक्ट को चाहते हैं रिकॉल करने के लिए, रिवाइज करने के लिए, एग्जाम में तीन महीने बचा है, कैसे करें क्या करें, तो उस चीज़ के लिए सॉल्यूशन हम लोगों ने ले आया है क्रैश कोर्स के फॉर्म में, उसका नाम है फास्ट ट्रैक बैच। अगर आप 2024 SSC je target कर रहे हैं तो क्रैश कोर्स आप यहाँ से ज्वाइन करिए और आपको क्रिप्स माइनर में सारे कुछ यहाँ पे मिल जाएगा, technical plus non technical. Revise करिए, रिकॉल करिए सब्जेक्ट को, देन आप प्रैक्टिस सेशन से प्रैक्टिस कर सकते हैं। ओके, चलिए कुछ ऐसे भी बच्चे होते हैं जिनका क्या होता है पार्टिकुलर सब्जेक्ट वीक होता है, आप उसको भी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं रिकॉर्डेड फॉर्म में, आपको कोई भी ब्रांच से है तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, अब सर ये सब मिलेगा कहाँ, आपको कुछ नहीं, गूगल प्ले स्टोर पे जाना है, AEC Plus एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है, वहां से आपको मोबाइल वेरिफिकेशन कर लीजिए, सारा कोर्सेज दिखने लगेगा। आपका यहाँ पे मेहनत करने की जरूरत है, आप देखिए कि किस कैटेगरी में फॉल करते हैं। ओके, सबसे पहले एनालाइज करिए, बहुत सारा डेमो लेक्चर दिया हुआ है, आप एनालाइज करिए कि हमारा प्रैक्टिस सेशन चाहिए, थ्योरी वीक है थ्योरी स्ट्रॉन्ग करें या फिर रिवाइज करें। आप एनालिसिस करके उसके बाद कोर्सेज को आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। ठीक है, अब सर ये पढ़ा रहे हैं, पीडीएफ कहाँ मिलेगा, AEC Plus का टेलीग्राम चैनल पे आपको क्या करना है, ऐड हो जाना है। यहाँ से आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगा, पीडीएफ भी मिल जाएगा, यानी कि सारी परेशानी आपकी यहाँ से दूर हो जाएगी। ओके, चलिए आई होप आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक करें, दोस्तों के बीच में शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आपको क्या है नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you everyone, bye bye, take care.